हाँ तो जी देखिए, आज हम जानने वाले हैं ये जो हमारा question है semester 4 BA semester 4 question paper, ये जो देख रहे हैं आप हिंदी का core paper 8 है, core paper 8। अब देखिए यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें दी गई, इसका अर्थ समझाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे पहले लिखा है यूजी, क्या लिखा है यूजी। यूजी का मतलब होता है अंडर ग्रेजुएट। कोई आपको पूछ देना तब इसका उत्तर देने में आपका हालत ख़राब हो जाएगा, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। यूजी का मतलब क्या होता है अंडर ग्रेजुएट, यानी कि अभी आप ग्रेजुएट नहीं हुए हैं, ग्रेजुएट में प्रिपेयरिंग है, ठीक। एच एन, यहाँ पे जो भी होता है एच एन मतलब हिंदी। यहाँ पे अगर आपका पी ओ एल लिखा होता है तो समझ जाता है कि पॉलिटिकल साइंस है, ठीक। इस प्रकार जो यहाँ पे जो दो वर्ड होता है वह सब्जेक्ट होता है। और उसके बाद ये जो सी लिखा होता है वह आपका पेपर होता है। यहाँ पे अगर एस एस सी लिखा होगा तो एस एस सी पेपर हो जाएगा, सी लिखा है तो यानी core paper हुआ, ठीक। तो सी हो गया core paper. अब देखिए यहाँ पे है जो एक शब्द पहला वाला, यहाँ पे तीन शब्द है ना, तो इसमें पहला शब्द है हमारा क्या, ग्रेजुएशन में आप किस सेमेस्टर में है, तो semester 4 में है तो यहाँ पे 4 होगा, 2 में है तो 2 होगा, 3 में है तो 3 होगा, ठीक। और अंतिम का जो दो शब्द होता है वह होता है पेपर, तो पेपर नंबर 8 है, समझ गए, पेपर नंबर 8 है। और अब भी नहीं समझे तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, बता देंगे। देखिए अब हम, हम question पे आते हैं। तो देखिए यह semester 4 Hindi core paper 8 का question है जो कि 2021 फरवरी महीना में पूछा जा चुका है। अब आइए जानते हैं कि किस प्रकार का question आता है। तो आपको समय 3 घंटे का समय दिया जाता है, फुल मार्क्स 80 होते हैं। वैसे तो फुल मार्क्स 100 होते हैं, जिसमें से 20 मार्क्स आपको कॉलेज की तरफ से और 80 मार्क्स रिटर्न आपसे ली जाती है। देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने ही शब्दों में उत्तर दें। आपको अपने ही शब्दों में जैसा लिख पाते हैं, अच्छा बुरा जैसा भी लिख पाते हैं, अपने ही शब्दों में लिखना है, किताबी भाषा बिल्कुल प्रयोग नहीं कीजिएगा, समझ गए। अब देखिए यहाँ पे आपको कुल प्रश्न जो दिए गए हैं एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं है, सब सब्जेक्टिव। 80 में से पहला question क्या है, पहला question है कि किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दें, किसी भी दो प्रश्न का उत्तर देना है आपको। 4 प्रश्न दिए गए हैं यहाँ पे, 5, ठीक ना, 5 प्रश्न दिए गए हैं, इसमें से केवल दो को बनाना है और एक question का आपका मार्क्स है 20 मार्क्स। पहला question क्या है सुनिए, प्रेमचंदोत्तर, प्रेमचंदोत्तर कहानी का स्वरूप स्पष्ट करें, ठीक, इसे आप स्पष्ट कर सकते हैं, एक नंबर question. Question नंबर 2 क्या है, हिंदी की आंचलिक कहानियों की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। प्रकाश मतलब टॉर्च वाला प्रकाश नहीं, ठीक ना, आपको बताना है कि इनमें क्या अच्छाइयाँ थी, क्या बुराइयाँ थी, इनकी क्या विशेषताएं थी, इन सब के बारे में बताना है। गा नंबर क्या है, ईदगाह, जो कहानियाँ पढ़े ही होंगे, ईदगाह जो बच्चा चिमटा लेके आता है अपनी बूढ़ी अम्मा के लिए या दादी के लिए जो भी होती है, ठीक ना। ईदगाह कहानी की समीक्षा स्पष्ट करना है, उसकी समीक्षा स्पष्ट कीजिए। किसी भी 5 में से किसी दो का बनाना है, 20 मार्क्स का आपका एक question है।
कहानी कला की दृष्टि से मधुआ कहानी की विशेषता बताइए। कहानी कला की दृष्टि से जब कहानी कला एक प्रकार की होती है, उसमें मधुआ कहानी जो है उसकी विशेषताएं क्या क्या हैं उस पर आपको बताना है, विशेषता पर प्रकाश डालना है। अब अंग नंबर क्या है, मनोवैज्ञानिक कहानी से आप क्या समझते हैं, उसके स्वरूप का वर्णन करें। मनोवैज्ञानिक जो कहानी थी, ठीक ना, उससे आप क्या समझते हैं, उसका स्वरूप किस प्रकार होता है आपको बताना है। तो पांच में से केवल दो ही बनाने हैं, क या ख या फिर कुछ भी, अंगा से लेकर के केवल दो ही बनाने हैं, जो एक प्रश्न बीस मार्क्स का होता है। देखिए क्वेश्चन टू क्या है, ग्रुप तीन ग्रुप में बटा है, ग्रुप ए हो गया, ग्रुप बी में क्या है कि आपके दस अंक के दो क्वेश्चन होते हैं, टेन मार्क्स का दो क्वेश्चन होता है। यहाँ पे क्या बताइए, निम्नलिखित प्रश्नों में किन्हीं दो का संक्षिप्त उत्तर दें, शॉर्ट में उत्तर देना है, एकदम ज़्यादा नहीं, दो पेज में उत्तर देना है इसका। देखिए कहानी क्या है, एक नंबर, कहानी और उपन्यास में क्या अंतर होता है आपको बताना है कि कहानी क्या है और उपन्यास क्या है। दूसरा क्या है, प्रेमचंद पूर्व लिखित कहानी, प्रेमचंद की होगा यहाँ पे, की देना इन्होंने भूल गया है, प्रेमचंद की लिखी पूर्व लिखी गई कहानियों का विवेचन करना है। उसके बाद का नंबर क्या है, कथाकार के रूप में प्रेमचंद का परिचय देना है। आपको मालूम होना चाहिए कि प्रेमचंद को कथा सम्राट कहा जाता है, ठीक ना, तो कथाकार के रूप में प्रेमचंद का एक इंट्रोडक्शन दे दीजिए। घ नंबर क्या बता रहा है, निम्नलिखित पंक्तियों की सप्रासंगिक व्याख्या करें। उसके बाद यहाँ पे आपको दे दिया है ये प्रसंग, आपको इनकी व्याख्या करना है। यह मुख स्नेह था, खूब ठोस, रस और स्वाद से भरा हुआ, ठीक, इसका आपको प्रसंग सहित व्याख्या करना है। अब देखिए ग्रुप सी में क्या आता है, तीन ग्रुप में बटा था, group A, group group B, group C. तो ग्रुप सी में क्या है, आपके दो अंक के दस क्वेश्चन है, इसका उत्तर देना है। एक शब्दों में दीजिए, दो शब्दों में, या फिर एक लाइन में, ज़्यादा से ज़्यादा दो लाइन, उससे ज़्यादा शब्द आप नहीं बढ़ाइए, ठीक। देखिए उसने कहा था कहानी का प्रकाशन वर्ष कितना था, ये जो उसने कहा था वह कहानी है, यह कहानी कब छपी थी, आपको छपने वाला डेट बताना है। ख नंबर क्या है, चौधरी कायम अली, चौधरी कायम अली एक कहानी है, इस कहानी का जो है किस कहानी का पात्र है, चौधरी कायम अली एक कहानी का एक मेंबर है, तो यह किस कहानी में है आपको बताना है। ग नंबर क्या है, तुम्हारे आगे मैं आंचल पसारती हूँ, किसने कहा था, आपको बताना है। घ नंबर क्या है, देखिए खिलौने, खिलौनों का प्रसंग किस कहानी में आया है, किस कहानी में आया था खिलौने के शब्द, खिलौने वाले, आपको मालूम होना चाहिए। देखिए मुझे तो हिंदी पढ़ता नहीं, दोस्तों से लिया है और आपके लिए जुगाड़ कर रहा हूँ। क्या रामेश्वरी का मातृत्व भाव लुप्त हो गया है, इसका भी उत्तर दे दीजिए। इसमें सभी क्वेश्चनों के उत्तर देने होंगे, ठीक ना, दस में से दसों के। कहानी कला के कितने तत्व होते हैं, आपकी ये भी बताना है। कहानी चतुरसेन शास्त्री की कहानी का नाम लिखें, सॉरी आचार्य चतुरसेन जो शास्त्री जी ने कहानी लिखी है उनका नाम लिखना है आपको। उसके बाद ज नंबर क्या है देखिए, चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा लिखित कहानियों की संख्या बताएं। इन्होंने कितनी कहानी लिखा है आपको बताना है। ईदगाह के अतिरिक्त प्रेमचंद की प्रमुख कहानियों के नाम लिखें, आप बता दीजिए। बूढ़ी काकी बोल दीजिए, पूस की रात बोल दीजिए, अच्छी अच्छी कहानियों को नमक का दारोगा बता दीजिए, ठीक ना। आपको अच्छी अच्छी कहानियों के नाम लिख देने हैं दो। उसके बाद लहना सिंह किस कहानी का पात्र है? ये जो लहना सिंह है ये कहानी में आए हुए हैं, यह किस कहानी में आए थे, ठीक ना, ये किस कहानी के मेंबर है आपको बताना है। तो इन सभी इस प्रकार मैं आपको ग्रेजुएशन के सारे जो हैं पेपर दे दिए हैं मैंने आपको। और अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं, Previous years question में आपको मिल जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे एक अच्छा सा मैंने नोट किया है, अब आप इसे पढ़ लीजिए। देखिए, कोई मनुष्य दूसरे मनुष्य को दास नहीं बनाता, कोई मनुष्य है ना दूसरे मनुष्य को कभी दास नहीं बनाता, केवल वह लालच ही है जो मनुष्य को दास बना देता है। तो लालच से आप बचिएगा भाई। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।